नमस्कार, आप देख रहे हैं COUNTRY INSIDE NEWS। मैं हूं सौरभ निगम। उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों में आज लेखपाल परीक्षा सुबह 10 से 12 बजे तक आयोजित की गई थी। उत्तर प्रदेश के विभिन्न मंडलों में सुबह परीक्षार्थी पहुंचे थे और उन्होंने परीक्षा दी। जैसे ही वो परीक्षा से बाहर आए, एसटीएफ ने खुलासा किया कि लगभग 21 सॉल्वरों को गिरफ्तार किया गया है, जो विभिन्न जगहों पर, चाहे वो मुरादाबाद हो, चाहे वो बागपत हो, चाहे वो मुजफ्फरनगर हो, चाहे वो कानपुर हो, तमाम ऐसे ज़िले थे जहां से 21 सॉल्वरों को गिरफ्तार किया गया है, जो किसी दूसरे की जगह पर बैठकर परीक्षा दे रहे थे। आपको बता दें, इसी खबर के आने के बाद विपक्ष ने आरोप लगाया है कि BJP के शासन में एक बार फिर परीक्षा लीक हो गई और छात्रों के, नौजवानों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। आपको यह भी बता दें, अखिलेश यादव ने एक ट्वीट भी किया है जिसमें अखिलेश यादव ने लिखा है कि आज लेखपाल भर्ती परीक्षा का पेपर भी लीक हो गया। अब तो लगता है कि अभ्यर्थियों को यह आरोप सच लगता है कि ये सब BJP सरकार की ही साजिश है, जिसमें कोई परीक्षा पूरी ना हो पाए और लोगों को नौकरी ना मिले, जिसमें युवा पूंजीपतियों के यहाँ श्रमिक और चपरासी बन के जाएं और भाजपा वेतन और पेंशन के भी खिलाफ है। ऐसा लिखा है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे भी ऐसा लिखा है। अखिलेश यादव ने अपने ट्वीट में तमाम विपक्षी आरोप लगा रहा है कि BJP की सरकार में कोई भी परीक्षा होती है तो वो लीक हो जाती है और परीक्षार्थियों के यानी कि छात्रों के, नौजवानों के भविष्य के साथ BJP खिलवाड़ कर रही है। कि BJP नहीं चाहती है कि लोगों को रोजगार मिले, वो चाहती है कि लोग बड़े पूंजीपतियों के यहाँ जाकर नौकरी करें। इसके बाद जब यूपी एसटीएफ ने खुलासा किया, ताबड़तोड़ छापेमारी की, 21 लोग गिरफ्तार हो गए हैं और एसटीएफ अभी भी लगातार कार्रवाई करने की बात कर रही है। मगर आपको यह भी बता दें कि सपा के यानी कि अखिलेश यादव के ट्वीट के बाद BJP ने भी कहा है कि पेपर लीक नहीं हुआ है, बल्कि कुछ सॉल्वर थे, कुछ सॉल्वर गैंग थे, जिसका खुलासा हमने बहुत जल्दी एसटीएफ के साथ मिलकर कर लिया है। आपको बता दें कि यूपी के ADG law and order Prashant Kumar ने सपा के नेताओं के ट्वीट और दावों को खारिज करते हुए कहा है कि अभी तक ऐसा कोई भी सबूत नहीं मिला है जिसमें लेखपाल परीक्षा 2022 के लीक होने की बात सामने आई हो। आपको बता दें, जो सॉल्वर गैंग पकड़ा गया है उसने बताया है कि छात्रों के परिजनों से 10-10 लाख रुपए में सौदा तय हुआ था और छात्रों के कान में, जो परीक्षार्थी थे उनके कान में एक डिवाइस लगाई गई थी जिसके थ्रू वो सारे आंसर्स देने की बात कर रहे थे और परीक्षा पास करने की बात कर रहे थे। ये सौदा तय हुआ था परीक्षार्थियों के परिजनों से, मगर इसी बीच एसटीएफ ने खुलासा किया है। एसटीएफ ने ताबड़तोड़ छापेमारी करते हुए ये खुलासा कर दिया है और 21 सॉल्वरों को अभी तक गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें, यूपी BJP सरकार भी दावा कर रही है कि एसटीएफ बहुत जल्दी पूरे गैंग को खुलासा कर देगी, पूरे गैंग का खुलासा कर देगी और कोई इसके साथ अन्य लोग भी जुड़े हैं इस गैंग के साथ तो वो भी बहुत जल्दी सामने होंगे। मगर देखना ये होगा कि आखिर बार बार ऐसा क्यों होता है कि यूपी में कोई भी प्रवेश परीक्षा होती है, कोई भी नौकरी देने के लिए छात्र परीक्षा देता है तो परीक्षा आखिर लीक क्यों हो जाती है और छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ की बात जो विपक्ष कर रहा है, कहीं उसमें कोई सत्यता तो नहीं है। Saurabh Nigam, country inside news, Lucknow.